हाँ बच्चों आवाज आ रही है ना clear? Good. Let us start with chemical properties of alpha amino acids. ठीक है ना बच्चों? भाई इनकी जो रिएक्शंस हैं उनमें हमारे पास COH भी है कंपाउंड में, अल्फा अमीनो एसिड में COH भी है, NH2 भी है, तो ये इन दोनों की प्रॉपर्टीज शो करेंगे। ठीक है ना गाइस? तो पहले मैं ये लिख दूँ amino acids, hold on a sec, amino acids give salt with both acids and bases, क्योंकि इसके पास एक एसिडिक ग्रुप भी है और एक बेसिक ग्रुप भी है, तो they react with both acid and base. ठीक है ना बच्चों? अब आते हैं peptides. Guys, on hydrolysis of proteins, on hydrolysis proteins break down into smaller bits known as peptides that ultimately give what? Ultimately give alpha amino acids. Alpha, alpha only. तो अब आते हैं peptide bond. Let us talk about peptide bond. बच्चों यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, वी आर कंसिडरिंग टू या मोर अल्फा अमीनो एसिड्स और उनको आपस में लिंक करेंगे। कैसे लिंक करेंगे उसे समझो guys. There is combination of carboxyl group of one alpha amino acid and amino group of other alpha amino acid.
दो हमारे पास अल्फा अमीनो एसिड्स हैं, एक का COH और एक का NH2 लिंक करेंगे, एक का COH और एक का NH2 लिंक होगा। तो गाइस बाहर क्या निकलेगा? COH में से OH हटाओ, NH2 में से H हटाओ, वाटर बाहर निकाल दो, ठीक है ना guys. As a result water molecule is eliminated and a peptide bond, bond basically which is C double bond O N H. This, मैं इसको नीचे लिखता हूँ, a peptide bond C double bond O N H is formed. Clear है बच्चों? जैसे मैं बेसिक आइडिया है ये है हमारे पास, दूसरे का NH2 है, यहाँ से H गया, यहाँ से OH गया, एलिमिनेशन ऑफ वाटर हुआ and you get your C double bond O N H. इसको हम क्या बोलते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड।
सर ये दो अलग मुझसे होगा ना सर?
ये एक अल्फा अमीनो एसिड, ये दूसरी alpha amino acid.
Same acid में हो सकता है?
अल्फा अमीनो एसिड सेम भी हो सकती है दोनों, they might be different too.
और सर उसमें जो रिंग बनेगी उसका स्ट्रेन
Ring कहाँ बन रही है?
तो सर अगर सेम अल्फा अमीनो एसिड में हुआ।
नहीं नहीं, तुम इंट्रा की बात कर रहे हो, इंट्रा नहीं होगा।
हाँ हाँ।
दो molecules of alpha amino acids, now they might be same molecule, same molecule in the sense दोनों मॉलिक्यूल सेम के, या they might be of different. Clear है गाइस? समझ गए यहाँ तक बच्चों? आई डोंट थिंक इसमें कोई दिक्कत आनी चाहिए। एक चीज और, जब तुम्हारा ऐसे समझो दो मॉलिक्यूल लिए हमने अल्फा अमीनो एसिड के, उससे क्या बनाया हमने? पेप्टाइड लिंकेज करी। तो गाइस इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इसमें जो प्रोडक्ट बनता है उसे हम बोलते हैं डाइपेप्टाइड। तो डाइपेप्टाइड में कितनी पेप्टाइड लिंकेज है? एक। ठीक है ना गाइस, समझ आया नहीं आया? डाई टर्म क्यों लिखी है हमने? Because you have got two amino acids, दो अमीनो एसिड्स को कंबाइन किया है, इसलिए हमने उसे क्या बोल दिया? डाइपेप्टाइड। तो डाइपेप्टाइड में तुम्हारे पास दो अल्फा अमीनो एसिड्स थे जिससे हमने एक पेप्टाइड बॉन्ड बनाया है। पेप्टाइड बॉन्ड एक है और तुम्हारे पास जो अमीनो एसिड्स थे वो तुम्हारे पास दो थे। तो अगर ट्राईपेप्टाइड मैं बोलता हूं, तो उसके अंदर अमीनो एसिड्स कितने होंगे? तीन होंगे। और पेप्टाइड लिंकेज कितनी होंगी? दो होंगी। समझ आया नहीं आया? हाँ क्या कह रहे थे बेटा?
सर अगर हमने लाइसिन लिया तो उसमें तो हमारा NH2 group है वो दूर है सर उससे तो अगर हम उससे एलिमिनेट करें तो साइक्लिक तो बन सकता है ऐसे तो उसमें
हाँ। नहीं नहीं बेटा वन सेकंड यहाँ पे हमारे पास ट्राई टू अंडरस्टैंड दो NH2 ग्रुप है लाइसिन में, ठीक है ना? तो हम इसमें बेसिकली जो अल्फा वाला ग्रुप है उसी के से बॉन्ड बना रहे होते हैं। जो हम यहाँ पे बॉन्ड बनाएँगे वो हम अल्फा जो पे जो अमीनो ग्रुप है उससे बनाएँगे, ठीक है ना गाइस? कोई डाउट यहाँ तक? गुड। तो मैं ये क्या कह रहा था कि जब तुम्हारे पास डाईपेप्टाइड है, डाईपेप्टाइड का मतलब दो अल्फा अमीनो एसिड से हमने बनाया है और उसके अंदर पेप्टाइड लिंकेज एक है। ट्राईपेप्टाइड में तीन अमीनो एसिड लिए हमने और उनके बीच में कितने पेप्टाइड बॉन्ड्स हैं? दो। क्लियर हो गया गाइस? एग्जाम्पल लेते हैं। Let us take example, glycyl alanine. Okay, अब गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसका COH और किसका NH2। क्लियर है गाइस? तो अगर मैं ग्लाइसिल एलेनिन की बात कर रहा हूँ, ग्लाइसिन बेसिकली, ग्लाइसिल का मतलब हो गया हमारा that alpha amino acid is glycine. Glycine और एलेनिन से हम एक डायपेप्टाइड बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, NH2 को लेफ्ट में रखो, COH को राइट में रखो कन्वीनियंस के लिए। क्लियर है गाइस? तो हमारा क्या बनेगा, ध्यान से देखो, ये हमारा आ गया NH2 CH2 COH, ये हमारा क्या आ गया बच्चों, ग्लाइसिन। एलेनिन क्या है बच्चों, ये है, हाँ है ना बच्चों। अब हम लेफ्ट वाले से मतलब जो COH है उसके हटाएँगे OH और राइट वाले में से H हटाया। क्लियर है गाइस? नहीं, उल्टा हम करेंगे तो नाम डिफरेंट होगा। मैं ये बता रहा हूँ ग्लाइसिल एलेनिन इज दिस, जो पहला है उसमें से COH गया, दूसरे वाले में से H गया।
पहले है उसमें से।
कन्वीनियंस के लिए NH2 को लेफ्ट में लिखो, COH को राइट में लिखो, एंड नाउ कंबाइन देम। समझ गए गाइस? तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बनेगा, NH2 CH2 C double bond O NH CH CH3 COH। This is your glycyl alanine. समझ में आया नहीं आया बच्चों? इसको और कैसे लिखा जा सकता है? इसको लिखा जा सकता है as G L Y A L A, या फिर इसका एक और नाम भी कर सकते थे आप। क्या होगा बच्चों? हाँ, ग्लाइसिन का जी, और एलेनिन का ए। अब क्वेश्चन है तुम्हारे पास, या तो डायरेक्टली आएगा क्वेश्चन कि भाई इन कंपाउंड का जो हमें अल्फा अमीनो एसिड दे रखे हैं उनका क्या थ्री लेटर वर्ड है या क्या वन लेटर कोड है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि थ्री लेटर सिंबल बताओ इस कंपाउंड का, या वन लेटर कोड बताओ इस कंपाउंड का, इस अल्फा अमीनो एसिड का बताओ ये चीज, या तो ये क्वेश्चन आएगा। या फिर क्या आएगा कि तुम्हें ये दे दिया कि डाइपेप्टाइड है, इसमें बताओ कि कौन कौन से अल्फा अमीनो एसिड प्रेजेंट है। जो लेफ्ट वाला है उससे हम OH निकालेंगे, राइट वाले से H निकालेंगे। हाँ, नाम ही ऐसे लिखा जाएगा उसका। जैसे मैं एक काम करता हूँ, एक मिनट रुक जाओ, पहले इसको जो मैं बता रहा हूँ वो बता दूं, उसके बाद फिर मैं बताऊंगा एल नील ग्लाइसिन क्या होगा। ठीक है ना गाइस? कन्वीनियंस ये है कि NH2 left में रखो, COH right में रखो, और फिर तुम you write them in the order, पहले ग्लाइसिन लिखो फिर एलेनिन लिखो and remove OH and H in that manner, उससे गलती नहीं होगी। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, बाई चांस तुम्हें डाइपेप्टाइड दे रखा है और पूछा गया है जो हमारे alpha amino acids which are present in that dipeptide वो कौन कौन से हैं, तो हम क्या करेंगे, CONH को ब्रेक कर देंगे, यहां पे OH जोड़ेंगे, यहां पे H जोड़ेंगे, एंड we will identify ये कौन कौन से अल्फा अमीनो एसिड हैं। That is how we do it guys. Clear है यहां तक? कोई डाउट किसी बच्चे को? अगर मेरे को लेना होता, अगर मुझे लेना होता by chance, let me take a different one, A L A G L Y, alanyl glycine, तो हम क्या करते बच्चों, N H two C H C H three C O H plus N H two C H two C O H, यहां से ओ एच गया, यहां से एच गया। क्लियर और नॉट गाइस? तो दिस इज योर, ये बच्चों ये बन गया। तो कन्वीनियंस हो यहाँ की कि हम NH2 लेफ्ट रखो, COH राइट में लिखो, write them down in order कि पहले एलेनिन लिखा फिर ग्लाइसिन लिखा एंड फॉर्म द डाइपेप्टाइड। समझे या नहीं समझे गाइस, ये बताओ मुझे।
इसको वर्डिंग कैसे बोलेंगे, जैसे ऊपर वाले में ग्लाइसिन का ग्लाइसिल कर दिया था, इसमें क्या कर लगे।
A L A N Y L G L Y C I N, alanyl glycine. ठीक है ना बच्चों, क्लियर हुआ या नहीं हुआ गाइस? ये मैं लिख ही दूं, ऊपर लिखता हूं फिर।
A L A N Y L G L Y C I N. और इसका जो आ, वो होगा वन लेटर के टर्म में A G, A G, G and A G are different. Clear और नॉट बच्चों? Just a second guys, clear है यहाँ तक हर एक बच्चे को? बोलो गाइस, नहीं क्लियर क्यों भाई?
क्लियर।
Sir clear.
क्लियर है ना? दैट्स गुड। कर लिया नोट बच्चों? करो फटाफट नोट, फिर आगे चलेंगे। अरे उससे मुझे याद आया यार, मैंने वो जो वो बताना है ना टायरोसिन, और वो मैंने तुम्हें भेज तो दिया था, वो भी लिखना है, वो भी अभी मैं लिखवाता हूँ, याद दिला देना मुझे। गाइस यहाँ तक समझ आ गया नहीं आ गया? कोई डाउट किसी बच्चे को? बोलो गाइस, कोई डाउट नहीं ना? अब ऐसे हम डाई पेप्टाइड के बजाय we can go for tripeptide भी। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं और तुम मुझे बताना इसमें कौन कौन सी अल्फा अमीनो एसिड्स प्रेजेंट है। मैंने लिया N H two C H C S G, मैं ऑलमोस्ट सेम ले रहा हूं, एक और ऐड कर रहा हूं। ये क्या है बच्चों? हाँ इसमें मुझे बता, बताओ।
G A G F.
A G F.
A G F clear है बच्चों?
Yes sir.
कोई डाउट किसी बच्चे को यहां तक? नो डाउट। तो मैं, हाँ बेटा नोट कर लो। तुम्हें इस बारे में और लिखने की जरूरत नहीं ना कि आइडिया is कि जो डायपेप्टाइड है उसमें हमारे पास दोनों ऑप्शन है, मतलब एक तरफ एन एच टू है, एक तरफ सी ओ एच है। So they can be used, they can be combined to form tripeptide and tetrapeptide and like that. हाँ है ना बच्चों? बोलो गाइस, किसी बच्चों को कोई डाउट यहाँ तक? तो ये क्वेश्चन तो आ रखे हैं एक्चुअली जेई में, तो you have to be very, मतलब ये रटोगे नहीं तो दिक्कत आ जाएगी, ठीक है ना बच्चों? एक चीज और मैंने तुम्हें लास्ट टाइम क्या बताया था, let me write that down, यहां तक समझ गए ना? Let me write down tyrosine. Tyrosine क्या होता है बच्चों? It is O H para position पे, O H, hold on a sec बच्चों, O H C six H four C H two, ये है हमारा टायरोसिन। क्लियर है गाइस, समझ गए यहाँ तक? दिस इज दैट आर बच्चों, क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट? और ये क्या है? This is T Y R, या इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? वन लेटर कोड इसका क्या है? वाई। सिमिलरली क्या हुआ, ऊपर का नोट करना था, tryptophan, T R P and W is the one letter code. ठीक है बच्चों, इसमें हमारे पास क्या था? या correct, this is your tryptophan. कोई डाउट? बोलो गाइस। और इसमें हमारा इन दोनों में एसेंशियल अमीनो एसिड कौन से वाला है?
टायरोसिन।
ट्रिप्टोफैन।
ट्रिप्टोफैन है बच्चों, it is tryptophan which is essential. Tryptophan is the essential amino acid, essential alpha amino acid. ठीक है बच्चों, ये याद करने की चीजें हैं गाइस, याद करोगे बेटर रहेगा। अब आते हैं टेस्ट, टेस्ट फॉर प्रोटीन। उससे पहले मैं एक चीज और बता दूं तुम्हें, यहां तक तो क्लियर हो गया ना। अच्छा, एक चीज और, इसका बाई चांस इस क्वेश्चन में अगर हमें थ्री लेटर्स के टर्म में करना है तो कैसे करोगे? It will be A L A G L Y P H E, हाँ है ना? गुड। एक इंफॉर्मेशन मैं दे दूं तुम्हें, note it down guys, your this, this is aspar, A S P A R T A M E, it is derivative of dipeptide.
is 160 times as sweet as sucrose
ये मेजर कैसे करते हैं?
वन सिक्सटी टाइम्स
and is used as sugar substitute. हाँ बेटा क्या कह रहे थे? फैक्ट टू रिमेम्बर है प्लीज। ओके बच्चों,
सर ये एस्पर्टाइल लिखा है तो ये सर एस्परेजीन है या फिर एस्पार्टिक एसिड है?
एस्पार्टिक
हम्म, हाँ बेटा मैं भी बताता हूँ, स्ट्रक्चर भी बता देता हूँ। होल्ड ऑन सेक।
A S P R T N.
हाँ एस्पार्टेम।
तो
बच्चों प्लीज आवाज नहीं। ठीक है बच्चों, समझ आया नहीं आया? गाइस डू टेल मी। यहाँ पे हमने उसका मिथाइल एस्टर लिया, दैट्स द ओनली डिफरेंस। हाँ डाइपेप्टाइड का डेरिवेटिव, करेक्ट। अब आते हैं टेस्ट। पहला बच्चों, हाँ बेटा note it down, it is a test for alpha amino acids. Okay, ninhydrin, ये नोट कर लिया था ऊपर वाला या मैं ऊपर फिर से स्क्रॉल करूं? कर लिया ना। जेमिनल डायोल स्टेबल है, वहां पे पड़ा है।
ओके, दूसरा तुम्हें बस ये बताना चाहिए ये किसके लिए, it serves as a test for what, ठीक है ना बच्चों। टेस्ट के बारे में ज़्यादा तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं। मैं एक काम करता हूँ, एक बार निनहाइड्रिन हाइड्रेट का फॉर्मूला बता देता हूँ, एटलीस्ट इतना तो तुम्हें पता ही होना चाहिए, वैसे करवा रखा है लेकिन still. This is ninhydrin hydrate, ninhydrin
H O H सात में से।
hydrate. इसमें geminal diols are stable because of H bonding, ठीक है बच्चों। This is ninhydrin hydrate, clear है यहाँ तक। अब आते हैं सेकंड पे। हाँ बेटा, नोट दिस डाउन, करा नोट नहीं किया, गुड, नोट कर लिया तो अच्छी बात है। अब आते हैं नेक्स्ट पे बच्चों, Biuret test, it is a test for proteins. Biuret होता क्या है बाय द वे? नहीं नहीं,
अरे वो वो होता है।
कौन बच्चों? हाँ बेटा क्यों नहीं। This is what it is, is formed when,
सर ये फॉर्मूला ब्यूरेट का है।
हाँ okay, NaOH is mixed with test solution and drops of 1% CuSO4 is added slowly. A violet ring Due to reaction of peptide bonds in proteins, it will not occur in free alpha amino acids. Okay बच्चों, कर लिया नोट? नहीं कर लिया? कर रहे हो? वो कार्बोहाइड्रेट्स का था।
सर अगर वहाँ पे वायलेट टेस्ट किसका होता है तो क्या बताएँ?
अरे ऐसा नहीं आएगा, टेंशन ना लो, जो करवाया बस उसे याद कर लो, ठीक है ना बेटा? डाइल्यूट और क्या करोगे बच्चों, यहाँ तक समझ गए? <laughs> गाइस आवाज नहीं प्लीज। ठीक है बच्चों, क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट पे आते हैं, थर्ड। आवाज नहीं गाइस। इसमें ब्यूरेट टेस्ट के लिए at least two peptide linkages are required, ठीक है ना बेटा? At least you need two peptide linkages for biuret test. Okay, तो डाईपेप्टाइड क्या टेस्ट देंगे? डाई, उसमें तो एक ही पेप्टाइड लिंकेज है, तो dipeptides do not give this test. याद करने का फैक्ट रिमेंबर, लिख दो कहीं, लिखो इसे, at least two peptide linkages must be present. Dipeptides, dipeptides do not give this test. Third पे आते हैं बच्चों, आवाज नहीं गाइस, यहाँ तक नोट कर लिया? अच्छा, निनहाइड्रिन के बारे में मुझे एक लाइन लिखनी थी, चलो बाद में लिखवाता हूँ, पहले आते हैं नेक्स्ट पे। ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट, प्रोटीन लिया प्लस कंसंट्रेटेड HNO3 लिया, क्या देगा बच्चों ये? It turns orange in alkaline solution. This is due to nitration of benzene ring in benzene ring कौन कौन से में है बच्चों? Phenyl alanine, good. Tyrosine and tyrosine and tryptophan. हाँ बेटा बोलो। वॉलेट रिंग फैक्ट रिमेंबर है बेटा, लाइन को just remember it as a fact कि वॉलेट रिंग आ जाती है, इज ऑब्जर्व जब कॉपर सल्फेट हम ऐड करते हैं तो this a fact remember. Clear है गाइस? यहाँ तक कर लिया नोट, ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट नोट कर लिया। अब आते हैं फोर्थ, मिलन्स टेस्ट।
तो इस चैप्टर से आता ही जेई में कभी क्वेश्चन पड़ता।
हाँ डेफिनेटली, मतलब you can not leave this chapter, that is what I am trying to tell you.
Sir मतलब ये तीनों जो कंपाउंड है सिर्फ यही जो टेस्ट देंगे ना।
हाँ ये ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट में, हाँ ये तीन, ठीक है ना बच्चों। Protein plus Millon's reagent gives white PPT and on heating give red PPT, give red PPT. Okay guys, ठीक है। This is of phenols. बच्चों फिनॉल किसमें है?
So is given by proteins containing tyrosine. Okay, ninhydrin के बारे में एक लाइन लिख लो। हाँ बेटा, निनहाइड्रिन टेस्ट, निनहाइड्रिन का इस फॉर्म, ये नाम भी तुम्हें पता होना चाहिए, indane one two three trione hydrate. Okay, ये प्रोटीन है, पेप्टाइड है, अमीनो एसिड है, ये तीनों के तीनों हमारे देंगे। क्लियर है guys? You might have protein, you might have peptide, protein and peptide या अमीनो एसिड हो, अल्फा अमीनो एसिड हो, दे गिव निनहाइड्रिन क्या, they give coloured product. Okay guys, बेटा proteins are alpha amino acid से तो बनते हैं, मतलब it is a test for proteins basically, proteins या अल्फा अमीनो एसिड्स। क्लियर हुआ या नहीं हुआ बच्चों? गॉट इट गाइस? अब एक क्वेश्चन और दे रहा हूं, देखना, हमें ट्राईपेप्टाइड बनाना है। ये क्वेश्चन तुम्हारा इस टाइप का क्वेश्चन जेई में आ रखा है। We have to form a tripeptide using glycine, alanine. हाँ बेटा, ये वो एक लाइन में लिखना भूल गया था, इसलिए मैंने फिर से कर दिया। हाँ, इन तीनों से ही प्रोटीन्स और पेप्टाइड्स और प्रोटीन्स के बीच में डिस्टिंग्विश करना भी डिफिकल्ट है। मतलब अगर तुम्हारे पास कई सारे पेप्टाइड बॉन्ड्स हैं और लार्ज नंबर, तो वो प्रोटीन है। सो प्रोटीन्स और पेप्टाइड्स में तो almost it is difficult to differentiate. Alpha amino acids and proteins give coloured compounds with coloured products with ninhydrin.
Sir ये मिलियंस टेस्ट सिर्फ टायरोसिन देता है।
हाँ हाँ, टायरोसिन या ऐसा प्रोटीन जिसमें टायरोसिन प्रेजेंट है। बच्चों हमें ट्राईपेप्टाइड बनाना है using glycine, alanine and phenyl alanine. कितने पेप्टाइड, कितने तुम ट्राईपेप्टाइड बना सकते हो?
हाँ
छः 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 क्या बढ़िया
छह होनी चाहिए ना।
थ्री पर थ्री
अरे क्या हो गया? थ्री सी थ्री क्या होता है?
Guys try to understand please. Glycine, alanine, phenylalanine, इससे तुम्हारे टोटल कितने बन सकते हैं? You can have six. Guys please कितने बन जाएँगे? You can get six products. ये मैथ्स है बेटा।
ठीक है हो गया।
बच्चों एक्चुअली क्वेश्चन आ रखा है इसी टाइप का जेई में। ट्राई टू अंडरस्टैंड, तुम्हें ट्राईपेप्टाइड बनाना है। पहले में तुम्हारे पास इन में से तीन ऑप्शंस हैं, आए ना? अब इसी बनाना है और रिपीटिशन इज नॉट अलाउड, ठीक है ना गाइस? तो उसका टू आ गया, उसका वन आ गया।
नहीं सर क्यों नहीं सर, जब हमें दिया है ग्लाइसिन का ग्लाइसिन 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 की है वैसे क्यों नहीं करना?
उसने ये कहा ना यूजिंग दीज थ्री।
अच्छा तो तीनों होने चाहिए।
हाँ मतलब अगर पता चला by chance repetition is also allowed तो थ्री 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 हो जाए। नहीं बेटा, थ्री थ्री थ्री।
थ्री हो ट्वेंटी सेवन।
हाँ बेटा गाइस प्लीज समझ आया नहीं आया?
क्या
ये क्वेश्चन एक्चुअली आ रखा है इसी टाइप, इसी टाइप का, if I रिमेंबर।
sir थोड़ा सा ऊपर
टोटल हमारे पास सिक्स कॉम्बिनेशन बन जाएँगे। कर लिया नोट बच्चों? क्यों बेटा कर लिया या कर रहे हो? ओके गुड। हाँ बेटा बोलो। हाँ हाँ बेटा वो तुम्हें रटना है।
प्रैक्टिकल
हाँ बेटा बहुत जरूरी है। नहीं वो तुम्हें करना पड़ेगा गाइस, देखता हूँ मैं, give me time, let me see. यहाँ तक समझ गए गाइस? बच्चों बताओ, कोई डाउट नहीं किसी बच्चे को? हाँ बोलो।
और
इस ऑर्डर में नहीं लेने ना। हाँ हाँ
एनिलीन और ग्लाइसिन का बनता है तो सिर्फ कंपाउंड
नहीं तुमने इनका ऑर्डर चेंज कर दिया ना, ऑर्डर यही कह रहे हो ना। नहीं क्यों सेम हो जाएगा बेटा? कि एक जिस इसमें अगर तुम इस ऑर्डर में अरेंज करते हो तो यहाँ का सी ओ एच, यहाँ का एन एच टू, यहाँ का सी ओ एच, यहाँ का एन एच टू। अगर तुम रिवर्स कर दोगे तो you get a different compound, different tripeptide. समझ गए गाइस? क्लियर हो गई ये चीजें नहीं हो गई बच्चों बोलो?
गुड। ये ग्लाइसिन, अच्छा बच्चों ये जो अगर हम इस पैटर्न में ही रखते हैं तो ये क्या बन जाएगा, इसका नाम क्या बनेगा? जी एफ इज फाइन। इसका जो पूरा बड़ा नाम है वो क्या बनेगा? तुम सी लेटर, अ, जो सिंबल है वो भी कर लोगे,
Nine L L
ग्लाइसिल एलेनिल फिनाइल एलेनिन। जो पहले दो हैं वो तुम्हारा वाई एल के साथ जाएँगे, ग्लाइसिल एलेनिल फिनाइल एलेनिन।
नाइन।
हाँ लास्ट वाला एज इट इज। समझे या नहीं समझे गाइस? कोई डाउट किसी बच्चे को? आई डोंट थिंक सो। अब आते हैं बच्चों प्रोटीन्स की क्लासिफिकेशन, ये बहुत ज्यादा रटने का है और क्वेश्चन आते हैं इन पे बेस्ड। प्रोटीन्स आर क्लासिफाइड हाँ into two types on basis of their molecular shape. पहला fibrous protein. When the polypeptide chains run parallel and are held together by hydrogen and disulfide bonds. Disulfide मतलब एसएस, ओके बच्चों, disulfide bond. Then fiber like structure is formed. Such proteins is formed. Such proteins are generally insoluble in water.
Okay, examples, keratin present, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, इनमें मतलब जो अब मैं लिखवा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। Present in hair, wool, silk and myosin present in muscles etcetera. ये था फाइब्रस प्रोटीन। अब आते हैं ग्लोबुलर प्रोटीन। क्या हुआ बेटा? Globular protein, this structure is when chains of polypeptides coil around to give a spherical shape. उसमें फाइबर की फॉर्म है, इसमें इसने एक स्फेरिकल शेप दी थी, बॉल लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है ना गाइस? तो spherical shape, these are usually soluble in water. Insulin and albumin, albumin किसमें मिलता है बच्चों? Are common examples of globular protein. Okay guys, clear है यहाँ तक? अब ये जो स्ट्रक्चर है प्रोटीन्स का, structure and shape, structure and shape of proteins is studied या can be studied at four levels. It can be studied at four levels: primary, secondary, tertiary and quaternary. Her level complex होता जाएगा, more than the last one. Each level more complex than previous one. So let us start. पहला, हाँ बेटा, प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। अभी तो नोट ही कर रहे होगे मेरे ख्याल से।
आप सिर्फ
हाँ बच्चों, क्यों नहीं, कितना टाइम लगेगा नोट करने में? Okay guys, take your time, बहुत ज्यादा।
अरे बहुत अच्छा नहीं।
हाँ बच्चों नोट कर लो तो बता देना। गाइस चल रहा है अभी,
तो
ऑलमोस्ट डन, गुड।
हो गया।
सभी बच्चों का हो गया। Okay, primary structure, primary structure पे आते हैं प्रोटीन्स का। देखो protein might have one और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन। प्रोटीन्स को हम क्या बोलते हैं? पॉलीपेप्टाइड, ठीक है ना गाइस। तो प्रोटीन्स,
अभी आप स्ट्रक्चर बनाओगे कुछ लिखोगे उसके बारे में? नेक्स्ट पेज।
क्या बेटा, नहीं वन सेकेंड, मैं तुम्हें बता, ऐसा नहीं करूँगा कि बाद में तुम्हें कह रहा हूँ बनाने के लिए, चिंता ना करो अभी।
पेज चेंज करना है अभी नहीं, इतना बचा नहीं। आप स्ट्रक्चर तो नहीं बनाओगे ना?
नहीं अभी नहीं, अभी स्ट्रक्चर नहीं बनाऊँगा, ये इतना तो तुम्हारा कवर हो जाएगा। Primary structure of protein, protein
sir ये किसके अंडर आ रहा है? ये क्लासिफिकेशन ऊपर वाला खत्म हो गया।
primary structure, हाँ अब हम स्टडी कर रहे हैं प्रोटीन्स का एट डिफरेंट लेवल्स, ठीक है। Protein may have Proteins may have one or more polypeptide chains, polypeptide chains. Each polypeptide in a protein has amino acids linked with each other, linked with each other in a specific sequence. And it is this sequence of amino acids that is said to be the primary structure of protein, of that protein. ये भी समझ में आ जाएगा, पहले लिखते आओ फिर मैं समझा दूँगा। Any change in this primary structure that is sequence of amino acids creates a new protein. भाई अभी हमने क्या एग्जांपल लिया था? हमने लिया था, पहले हमने ग्लाइसिन लिया, उसके बाद हमने क्या लिया बच्चों, एलेनिन, उसके बाद लिया फिनाइल एलेनिन। तो बेसिकली ये जो सीक्वेंस है कि पहले कौन सा है, फिर कौन सा है, फिर कौन सा है, this is studying the level, this is studying protein at primary, उसका स्ट्रक्चर। प्राइमरी स्ट्रक्चर में हम क्या देख रहे हैं कि किस अल्फा अमीनो एसिड के बाद नेक्स्ट अमीनो एसिड कौन सी है। बिल्कुल क्लोज हम देख रहे हैं कि which amino acid follows the next.
सात लेवल जो आएँगे ये सारे एक साथ आएँगे।
हाँ सारे एक साथ। हम उसको कितनी दूर से देख रहे हैं दैट डिपेंड्स. प्राइमरी में हम सबसे पास से देख रहे हैं, हम देख रहे हैं पहले सपोजिंग एलेनिन है, उसके बाद नेक्स्ट ग्लाइसिन है, उसके बाद नेक्स्ट फिनाइल एलेनिन है। मतलब हम ये देखना चाह रहे हैं कि पहला अमीनो एसिड कौन सा है, उससे फिर नेक्स्ट कौन सा है, उससे फिर नेक्स्ट कौन सा है। That is studying the primary level. Primary level पे स्टडी करना उसे कि हाउ दे आर लिंक्ड। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर तुम पहले ग्लाइसिन और फिर एलेनिन लेते हो या पहले एलेनिन और दूसरी सेकंड ग्लाइसिन लेते हो, they will result in a different protein. हाँ, हम एक पेप्टाइड चेन की बात कर रहे हैं, पॉलीपेप्टाइड चेन्स हैं, एक से ज्यादा भी हो सकती हैं। हम एक पर्टिकुलर पॉलीपेप्टाइड चेन की बात कर रहे हैं, उसमें हम ये देखना चाह रहे हैं कि पहला अल्फा अमीनो एसिड कौन सा है, फिर नेक्स्ट कौन सा है, फिर नेक्स्ट कौन सा है, how they are linked, that is what you are looking at. तो ऑब्वियस सी बात है, अगर तुम पहले ग्लाइसिन और फिर एलेनिन और फिर फिनाइल एलेनिन लेते हो तो that will result in a different protein as compare to कि तुमने पहले एलेनिन ले लिया, फिर ग्लाइसिन ले लिया, फिर फिनाइल एलेनिन ले लिया। समझ आया नहीं आया बच्चों? तो इसको यहाँ से समझो, देखो एक स्पेसिफिक सीक्वेंस है अमीनो एसिड्स का। क्लियर है guys? This is specific sequence, और ये जो सीक्वेंस है, ठीक है ना बेटा, that gives us the primary structure of the protein. अगर तुम इस सीक्वेंस के अंदर पहले अमीनो एसिड कोई और डाल रहे हो, फिर कुछ और डाल रहे हो, तो that will result in a new protein. You change, you change this order, you will get a new protein. हाँ बोलो।
ऑर्डर जो है
नहीं, हम तो पर्टिकुलर एक पॉलीपेप्टाइड चेन की बात करें, it contains one और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन। किसी भी एक पॉलीपेप्टाइड चेन की बात करो, उसमें कौन कौन से अमीनो एसिड्स किस ऑर्डर में लगे हुए हैं, that gives us the primary structure. तो अगर तुम प्राइमरी स्ट्रक्चर को ब्रेक करते हो, इसका मतलब तुमने you have made a new protein. Clear है गाइस? मतलब तुम इसमें ऑर्डरिंग ऊपर नीचे करोगे तो you will get a different protein बच्चों। समझ आया नहीं आया? क्लियर हो गई ये चीज? गुड। नेक्स्ट पे आते हैं। दूसरा है हमारा secondary structure, secondary structure of protein. Secondary structure में हम थोड़ा दूर से देख रहे हैं, हम ये देखना चाह रहे हैं कि हाउ दे आर, मतलब उसकी जो अरेंजमेंट है वो कैसा है। देखते आओ, मैं अभी बताता हूँ। It refers to the shape in which a long polypeptide chain chain can exist. They are found to exist in two types of structures. मतलब हमने प्राइमरी स्ट्रक्चर सेम रखा, जो सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड्स है वो वही रखा। अब हम देखना चाह रहे हैं what kind of structure they are forming. Two types of structures, that is alpha helix and beta pleated sheet structure. These structures, ये स्ट्रक्चर्स क्यों बन रहे हैं? These structures arise due to the regular folding of the backbone of polypeptide chain. Polypeptide chain due to, ये फोल्डिंग क्यों हो रही है? या तो एच बॉन्डिंग, मोस्टली इसमें हम एच बॉन्डिंग ही देख रहे हैं, between C double bond O, one second guys, between C double bond O and NH groups of the peptide bond. ठीक है बच्चों, क्लियर है यहाँ तक कि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है इसके कारण तुम्हारा you are not getting exactly a straight chain structure, folding हो गई बेसिकली। ठीक है ना गाइस, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? मतलब तुम्हारा इसमें दो स्ट्रक्चर बन सकते हैं, अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लीटेड। तो पहले मैं अल्फा हेलिक्स की बात करता हूँ, उसके बाद मैं डायग्राम दिखा दूँगा तुम्हें, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग तुम लिखते आओ। अल्फा हेलिक्स में क्या होता है?
Alpha helix is one of the, ये स्प्रिंग की तरह है, जैसे पेन के अगर तुम पुराने पेन के वो खोलो तो तुम्हें स्प्रिंग दिखता है, राइट? हाँ अब भी है स्प्रिंग्स, मतलब मेरे को यूज करे बहुत टाइम हो गया इसलिए मैं बता रहा। आइडिया स्प्रिंग है तो alpha helix is just like that. हाँ, spiral. Alpha helix is one of the most, ये क्या चल रहा है बच्चों, common ways in which a polypeptide chain, a polypeptide chain forms all possible hydrogen bonds by twisting, by twisting into a right-handed screw. Helix बना दिया with NH group of each amino acid hydrogen bonded to C double bond O of adjacent turn of helix. ठीक है बच्चों, note it down guys, then I'll show you the structure. बच्चों ये हमारा क्या हो गया, अल्फा हेलिक्स, ठीक है ना guys, this is alpha helix structure. यहाँ पे तुम्हें स्प्रिंग वाली फील आ गई होगी, ठीक है ना गाइस। एक और चीज, इधर का सी ओ एच सी ओ दूसरा वाले के एन एच के साथ, तो जो एडजेसेंट स्ट्रैंड, एडजेसेंट जो हमारे पास है, ये देखो मैं स्टेटमेंट से समझाता हूँ, that will be better. It is twisting into right handed screw, ठीक है ना गाइस, ये राइट हैंडेड स्क्रू दिख रहा है तुम्हें, इस टाइप से जाएगा ये। और NH is forming hydrogen bond with CO of the adjacent turn guys. समझ आया नहीं आया बच्चों, क्लियर हो गई ये चीज? NH of one amino acid is forming hydrogen bonds with the adjacent turn of the, with CO of adjacent turn of helix. Clear है?
क्यों नहीं आया बेटा? यहाँ का सीओ, यहाँ का एनएच, एडजेसेंट टर्न जो उसका आएगा। क्लियर और नॉट गाइस? समझ गए? ये देखो यहाँ का सीओ और यहाँ का एनएच,
राइट वाला तो मैंने
राइट वाले में उन्होंने गड़बड़ करी हुई है। नॉर्मली जो मैंने बताया ये यही है। क्लियर है गाइस? क्या यहाँ मतलब व्हाइट का इधर व्हाइट वाले के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड, यहाँ पे इसमें कंफ्यूज मत होना, ये थोड़ा सही नहीं है। ये एग्जैक्टली टर्न का दे रखा है इन्होंने। फैक्ट रिमेंबर है ना कि राइट हैंडेड स्क्रू बना रहा होता है, स्ट्रेस क्यों ले जाना राइट हैंडेड स्क्रू बेटा, राइट हैंडेड स्क्रू का मतलब ये हो गया ना, इस तरीके से हमने बना रखा है कि हाथ को पॉइंट मतलब जो उसके कर्ल ऑफ द फिंगर्स है उसी हिसाब से आ रहा है। हाँ, कर्ल ऑफ द फिंगर्स के हिसाब से जा रहा है, लाइक दिस, इस तरीके से। ठीक है ना बेटा, क्लियर हो गई ये चीज? ये जो कर्ल ऑफ फिंगर्स है ऐसे जा रहा है, like this. Note it down. Adjacent turn of helix में तुम्हारा हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है बिटवीन सीओ एंड एनएच, एक का सीओ और एडजेसेंट टर्न जो उसका है, नेक्स्ट एडजेसेंट टर्न है उसके बाद हाइड्रोजन बॉन्ड। क्लियर हो गया गाइस? यहाँ का सीओ, यहाँ का एनएच, फाइन। ये इधर का सीओ और इधर का एनएच, पैटर्न समझ गए ना? गुड, ग्रेट। अब आते हैं बीटा प्लीटेड स्ट्रक्चर पे। Beta pleated sheet structure, beta pleated sheet structure. बच्चों इसमें एक मिनट को मैं वीडियो पॉज करता हूँ। हाँ तो बच्चों हम क्या करते हैं, बीटा प्लीटेड शीट स्ट्रक्चर, इसमें ऑल, ये मैंने एक मिनट रुकना बच्चों, यहाँ पे मैंने ऐसे ही दिया था, ठीक है, वन सेकेंड गाइस। हाँ तो बीटा प्लीटेड शीट स्ट्रक्चर में क्या होता है, all peptide chains, all peptide chains are stretched out, all peptide chains are stretched out to nearly maximum extension, okay, and then laid.
and then laid side by side. Okay guys, which are held together by hydrogen bonds, intermolecular hydrogen bond. ठीक है बच्चों, the structure resembles the pleated folds of drapery. पर्दे जो होते हैं, ठीक है ना guys, and hence is known as beta pleated sheet. क्या बेटा, पर्दों में फोल्ड नहीं होते? नहीं, इधर के मत कंपेयर करना। नॉर्मली जो तुम्हारे घरों में पर्दे होते हैं, they are in the form of pleats. हाँ, that is what I am talking about. तो beta pleated sheet structure. Just a second guys, let me show you the structure as well. बच्चों ये हमारा एक शीट लाइक स्ट्रक्चर हो गया, ये दूसरा हो गया, ठीक है बच्चों, गेटिंग द आइडिया और नॉट? ये हमारे प्लीट्स हो गए and they are held together by intermolecular hydrogen bond. दिख रहा है नहीं दिख रहा है बच्चों? क्लियर है गाइस? ये हमारे प्लीट्स हो गए जो मैंने अभी मार्क करे थे, ये फिर तुम्हारा ये, समझ गए? And these are held together by intermolecular hydrogen bond. हाँ हाँ हाँ, प्लीट्स, गेटिंग द आइडिया? हाँ, अल्फा है इसको अगर तुम पिचका दो टाइप्स तो तुम्हारा इस टाइप के प्लीट्स बन गए and those pleats are held together by hydrogen bonds. ठीक है ना बच्चों, ये बड़ा फेयर इनफ आइडिया कि क्या होता है। आगे चलें, अब आते हैं tertiary structure. Tertiary structure, let us go on to tertiary structure. बच्चों प्लीज आवाज नहीं, one second guys, just a sec बच्चों। प्राइमरी स्ट्रक्चर, सेकेंडरी स्ट्रक्चर मैंने टू मार्क किया है क्या? ठीक है, तो ये हो गया थ्री। वन सेकेंड गाइस, आ, बच्चों स्क्रीन दिख रहा है? Can you see the screen guys? बच्चों तो ये, ये इसको क्या हो गया? Just a second guys, just give me one sec, hold on a sec बच्चों। हाँ बच्चों, अब आते हैं टर्शियरी स्ट्रक्चर पे। तो let us start the tertiary structure of proteins represent overall folding of the polypeptide chains. Overall ये किस तरीके से फोल्डेड है, that is further folding of further folding of secondary structure. जब हमने सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनाया था अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लीटेड, वो हमारा था थोड़ा पास से देख रहे हैं, अब हम और दूर से देख रहे हैं and we are trying to see what is the overall folding, के ओवरऑल किस टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है ना गाइस। तो इसके लिए हम कहेंगे दो पॉसिबिलिटी है, it gives rise to two major molecular shapes, two major molecular shape. कौन कौन सी? फाइब्रस एंड ग्लोबुलर, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था।
सर हमने सेकेंडरी में उनकी वो देखी सर कि शीट में कैसे है, इसमें हम लोग पूरा शेप देख रहे हैं।
हाँ, मतलब ऐसे देखो कि एक अल्फा हेलिक्स है, it might be in the form of fibrous, it might be in the form of spherical shape. मतलब हेलिक्स है, हेलिक्स में अगर तुम उसको, हेलिक्स जो अल्फा हेलिक्स है, अगर तुम उसको फोल्ड करके एक स्फेरिकल शेप दे देते हो तो you will have a globular. और फाइबर की फॉर्म है, मतलब एक, एक काइंड ऑफ सोच सकते हो तुम कि linear type, getting the idea, fibre. तो आइडिया इसके अंदर तुम्हारा यू आर लुकिंग एट, मतलब और दूर हो गए तुम प्रोटीन से, और अब देखना चाह रहे हो कि अब कैसा दिख रहा है।
प्राइमरी में you are looking too close, you are looking at the linkages. Secondary में देखा कि अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लेटेड। अब हम और पीछे से देख रहे हैं, हम देख रहे हैं अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लेटेड में किस टाइप का, मतलब उससे क्या शेप बन रही है। तो गाइस वो दो हो सकती है, या तो फाइब्रस या ग्लोबुलर, ठीक है ना guys. Either you might have a fibrous structure और you might have a globular spherical structure, ठीक है ना बच्चों। कोई डाउट यहाँ तक? The main shapes, sorry the main forces, B A R है बेटा, B A R, this is A R. The main forces which stabilize secondary and tertiary structure of proteins are hydrogen bonds, disulfide linkages, van der Waals and electrostatic forces of attraction. याद करने का है बच्चों। अब आते हैं fourth, quaternary structure, SS, this type of linkages. Clear है बच्चों? हाँ हाँ, नहीं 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 पढ़ी। क्या स्ट्रक्चर अभी बताता हूँ, just give me some time, मैं क्वाटरनरी और बता दूँ। क्वाटरनरी स्ट्रक्चर, जब एक से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन है तो ये क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में आता है। Sum of the proteins, sum of the proteins are composed of two or more polypeptide chains. हाँ बेटा, हाँ, नहीं नहीं छोड़नी।
They are compose of two or more polypeptide chains. ठीक है बच्चों, some of the proteins have two or more polypeptide chains. इन पॉलीपेप्टाइड चेन्स को हम क्या बोलते हैं? Sub units, refer to as sub units. अब ये जो सब यूनिट्स हैं ये आपस में कैसे अरेंज्ड है, ये हम स्टडी करते हैं क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में। The spatial arrangement of these subunits with respect to each other, with respect to, मैं पूरा लिखता हूं, with respect to each other is known as quaternary structure. बच्चों क्लियर है गाइस? समझ गए यहां तक? कोई डाउट किसी बच्चे को? नहीं? गुड। हाँ हाँ बच्चों, दिख रहा है नहीं दिख रहा है ये स्ट्रक्चर? गाइस देखो, यहां पे हमारे पास एक प्रोटीन में जब एक से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन्स हैं तो उन पॉलीपेप्टाइड चेन्स को हम क्या बोलते हैं? सब यूनिट्स। और ये सब यूनिट्स आपस में कैसे अरेंज हैं, that is seen in quaternary structure. Clear और not guys? समझ आया नहीं आया? तो आइडिया ये है, प्राइमरी स्ट्रक्चर को देखो, इसमें we are, ये जो बीड्स हमने बना रखी हैं ये क्या है? These are telling us the alpha amino acids. ठीक है ना गाइस, कि पहले ये अमीनो एसिड, फिर ये, फिर ये अमीनो एसिड्स का अगर तुम सीक्वेंस चेंज कर दोगे you will get a different protein. Secondary structure में हम देख रहे हैं ये अल्फा हेलिक्स हो गया। टर्शियरी स्ट्रक्चर में हम देख रहे हैं ये अल्फा हेलिक्स ग्लोबुलर है या फाइब्रस टाइप है, ठीक है ना बेटा। और क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में हमारे पास एक पॉलीपेप्टाइड चेन, दूसरी polypeptide chain, how they are arranged with respect to each other. एक पॉलीपेप्टाइड चेन हमारी ये जा रही है, एक हमारी ये जा रही है। हाँ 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 हाँ, these are the sub units, दो हमारे पास सब यूनिट्स हैं, and how they are arrange with respect to each other.
हाँ हाँ, तो ये जो हमारा टर्शियरी स्ट्रक्चर है इसमें तुम्हारे पास फाइब्रस भी आ सकता है और क्या आ सकता है, ग्लोबुलर। समझ में आ गया नहीं आ गया? हाँ बेटा, नहीं नहीं, क्वाटरनरी में तो हमारे पास जब दो सब यूनिट्स हैं, how they are arrange with respect to each other. Fibrous या ग्लोबुलर तो हम इसमें देख रहे होते हैं टर्शियरी में बेटा, कि हमारा अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लीटेड के बाद हम और दूर जाके देख रहे हैं कि यार ओवरऑल स्ट्रक्चर क्या बन रहा है उनका, is it a spherical type या is it a fibrous type. हाँ हाँ, स्फेरिकल टाइप हो गया तो ग्लोबुलर हो गया। हाँ, ये टर्शरी में देख रहे हैं, फाइब्रस और globular that comes under tertiary. कर लिया नोट। अब आते हैं डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन्स पे। होल्ड ऑन अ सेक बच्चों। ओके बच्चों, अब आते हैं डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन। डीनेचुरेशन बच्चों एक चीज याद रखना, जब पेपर होगा ना तो इसमें से तुम्हें ही नहीं पता किसमें से क्वेश्चन आ जाता है, डीनेचुरेशन में से आ रखा है, तो आइडिया इज तुम्हें तो सारा याद करना है, पूरा तुम्हें याद होना चाहिए लाइन बाय लाइन के, अच्छा इसमें ये था, इसमें ये था, ठीक है ना गाइस। तो सबसे पहले इसको देखते हैं, प्रोटीन। हाँ बेटा, structures are done, structures are done for the time being. हाँ बेटा, नहीं ये ऊपर वाला बनाने की कोई जरूरत नहीं। Proteins found in biological system with unique 3D structure and biological activity, and biological activity. ऐसों को क्या बोलते हैं बच्चों? Native proteins is called native protein. अब हमने क्या किया, when a protein, native protein, या when a protein in native form, when a protein in its native form is subjected to physical change, when it is subjected to physical change like change in temperature, हमने टेम्परेचर चेंज कर दिया, या केमिकल चेंज जैसे चेंज इन पीएच, Like change in pH, temperature change कर दिया, पीएच चेंज कर दिया, इसमें तुम्हारे जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। The hydrogen bonds are disturb. इससे क्या होगा? ड्यू टू दिस, जब हाइड्रोजन बॉन्ड्स वीक हो गया, हट गए, तो तुम्हारा ग्लोब्यूल्स क्या हो जाएँगे बेटा? Globules unfold and helix gets uncoiled. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? कॉइल लाइक स्ट्रक्चर बनाने के लिए hydrogen bonds are responsible and protein loses its biological activity. This is called, हाँ बेटा क्या कह रहे हो? This is called denaturation of protein. मतलब जो उनकी नॉर्मल नेचर थी that is lost because of change in temperature या चेंज इन पीएच। अब ड्यूरिंग डीनेचुरेशन क्या होगा बच्चों? कौन कौन से स्ट्रक्चर अफेक्ट हो रहे हैं? Secondary and tertiary structures are destroyed. What about primary structure बच्चों? It told us के it told us a sequence of amino acids, वो अनअफेक्टेड रहेगा, but primary structure remains intact. Example इसका द कोएगुलेशन, हाँ, ऑफ एग वाइट, ये एग्जाम्पल आ रखा था। On boiling is an example of denaturation, is example of denaturation. ठीक है बच्चों, एक और एग्जाम्पल है हमारा, अनदर एग्जाम्पल इज, अभी एक मिनट जाओ, कर्डलिंग ऑफ मिल्क।
सिंपल टर्म में सोचो प्रेसिपिटेशन। ओके गाइस, कोएगुलेशन का मतलब सेटल डाउन। ऐसे देखो अंडा को नॉर्मली ब्रेक करोगे तो लिक्विड ही होता है, और उसके बाद when you boil it, that अंदर का जो yellow part it becomes solid.
Hmm.
That is what we are talking about.
मतलब अंडे को बॉईल करें खाने के बाद कोई यूज नहीं हो
क्या बोल रहे हैं?
Another example is curdling of milk caused by, please बच्चों, caused by formation of lactic acid by bacteria. बच्चों आवाज नहीं please, bacteria present in milk. कर लिया नोट? नहीं कर लिया बच्चों?
सर अभी
फटाफट नोट करो guys, note it quickly, then we'll start with enzymes.
हो रहा है।
मतलब बच्चों अब आते हैं एंजाइम्स पे। एंजाइम्स में भी क्वेश्चन आ रखे हैं, तो पे अटेंशन गाइस। भाई ऐसे देखो, हाँ बेटा कर लो note. Enzymes are biological catalyst. Hold on a sec बच्चों। हाँ बच्चों, हम क्या पढ़ रहे थे? Enzymes, they are biological catalyst and are, उसका मैं अभी लिखता हूँ मैं। क्लियर है बच्चों? वन सेकेंड, ये मिटा क्यों नहीं? ठीक है guys, enzymes are biological catalyst, catalyst है। हाँ नहीं नहीं, अभी ये भी तुम्हारा उसी में आता है। हाँ सुनते आओ बच्चों। तो एंजाइम्स के बारे में देखो, स्टार्ट करें। Digestion of food, absorption of appropriate molecules and production of energy.
occur in body in a sequence of reactions and under very mild conditions. This occurs with help of biocatalysts called enzymes. Almost all enzymes are globular proteins. They are globular proteins. Enzymes are very specific for a particular reaction. अभी एक मिनट रुक जाओ। For a particular reaction. Mild मतलब पीएच एक्सट्रीम नहीं, टेम्परेचर एक्सट्रीम नहीं। हाँ हाँ, ये जो मैंने बता रखी है reactions, they are under mild conditions, कि कोई एक्सट्रीम कंडीशंस ऑफ टेम्परेचर या पीएच नहीं। हाँ, तो enzymes are very specific for a particular reaction and for a particular substrate. Substrate मतलब reactant, okay, substrate. They are generally named after a compound or class of compounds upon which they work. Example, enzyme that catalyze hydrolysis of maltose into glucose is named maltase. ठीक है गाइस, तो योर माल्टोस लिया हमने, एंजाइम लिया maltase, it will give you two molecules of glucose. Sometimes enzymes are also named after a reaction where they are used, where they are used after, after the reaction where they are used, where they are used. Example, enzymes which catalyze oxidation of one substrate and reduction या simultaneous reduction, reduction of another substrate. मतलब ऑक्सीडेशन रिडक्शन को, ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन को जो हमारे एंजाइम्स कैटेलाइज करते हैं, they are named as oxido reductase enzyme. उन्हें क्या बोला जाता है? Oxido reductase enzymes. Enzymes and with ase. Fine guys. हाँ बेटा,
हाँ।
अभी तो चलेगा थोड़ा। नहीं,
ठीक है।
Mechanism of enzyme action. बच्चों नेक्स्ट क्लास में जो टेस्ट होगा ना, यू विल रियलाइज क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, तो प्लीज ढंग से रट के आना।
ठीक है।
आज ही क्लास ही मेजर है।
ये सब जो करवाया स्ट्रक्चर ऐसा है।
हाँ हाँ बिल्कुल यही आएगा। एंजाइम आर नीडेड,
सर प्रोटीन भी आएगी।
हाँ, only in small quantities for the progress of a reaction, of a reaction. They reduce, क्या करेंगे बच्चों? They reduce activation energy, यही तो करते हैं गाइस कैटलिस्ट, हाँ है ना? They reduce the activation energy, fine. जैसे activation energy for acid catalysis, sorry acid hydrolysis, कौन enzymes end with ase, acid hydrolysis of sucrose is reduced from 6.22 to 2.15 kilojoule per mole when hydrolyzed by enzyme sucrase, when hydrolyzed by and हाँ बेटा बोलो क्या कह रहे थे?
एंजाइम एंड विलेज का क्या मतलब है?
एस, A S E, sucrase, maltase, उनका नाम एस से एंड होता है। बच्चों समझ गए या नहीं समझ गए गाइस? क्लियर है यहाँ तक? हाँ हाँ मैं तो रुका ही हुआ हूँ
अगली क्लास तक।
गाइस, अभी आवाज नहीं कर लिया नोट। प्रॉपर्टीज ऑफ एंजाइम्स पे आते हैं।
प्रॉपर्टीज ऑफ एंजाइम, इस पर से भी क्वेश्चन आ रखा है। हाँ बोलो बोलो, ऊपर करो, करो गाइस, नोट करो। ऑलमोस्ट वन सेकेंड बच्चों।
ब्रांच के पहले
हाँ बच्चों please pay attention. Properties of enzyme, पहला स्पेसिफिसिटी। भाई enzymes are very specific in the sense each enzyme catalyzes only one reaction. बहुत स्पेसिफिक है कि इसी रिएक्शन के लिए एंजाइम यूज करा जा सकता है। एक particular enzyme can only be use for a particular reaction. जैसे example urease hydrolyzes urea but not N-methyl urea. It hydrolyzes urea but not N-methyl urea. And not N-methyl urea. अरे मिट जा भाई, and not N-methyl urea. Next,
sir इस बात का मतलब क्या है सर?
efficient, मतलब बहुत स्पेसिफिक है विद रिस्पेक्ट टू रिएक्टेंट।
मतलब एक वो
एक, एक टाइप की रिएक्शन को एक ही टा-, एक ही सबस्ट्रेट को कैटलाइज कर, हाँ उसी के साथ वर्क करेगा।
कर सकते, मतलब माल्टेज है वो माल्टोज के साथ ही हो सकता
स्पेसिफिक है, it is specific for a particular substrate. Efficient, they are highly efficient, very efficient catalyst. हाँ बेटा, they are very efficient catalyst, मतलब ten raise power twenty times speed up कर देते हैं रिएक्शन को। थर्ड, स्मॉल क्वांटिटी इज रिक्वायर्ड, ये तो मैंने ऊपर लिखवा दिया था, हाँ है ना, कि they are required in small quantity, ज्यादा क्वांटिटी की जरूरत नहीं है। Is small quantity can be highly efficient. Okay बच्चों, नेक्स्ट Optimum pH and temperature, optimum temperature and pH. अगर तुम टेम्परेचर को ऊपर नीचे करोगे या पीएच को ऊपर नीचे करोगे, इनकी एक्टिविटी रिड्यूस ड्रास्टिकली। ठीक है बच्चों, ऑप्टिमम पीएच,
तो सिर्फ रिड्यूस ही होती है,
हम्म,
रिड्यूस ही होगी हमेशा अगर टेम्परेचर चेंज करने में।
हाँ, कि इस टेम्परेचर पे it is, this is optimum pH and temperature. अगर तुम इसको चेंज कर दोगे तो उसकी एक्टिविटी गेट्स ड्रास्टिकली रिड्यूस। फिर हाँ बेटा, क्या ऊपर ही जाना है? Enzyme inhibitors, enzyme inhibitors, action of enzymes can be inhibited by certain organic molecules called inhibitors. Clear है बच्चों? बेटा they are efficient catalyst but they work only under optimum temperature and pH. pH या टेम्परेचर को अगर तुम ऊपर नीचे कर दोगे तो उनका एक्शन, उनका जो है कैटलिस्ट की तरह मतलब कैटलाइज करने की जो उसकी टेंडेंसी है वो काफी रिड्यूस हो जाएगी। एंजाइम्स की बात करें, हाँ हाँ बिल्कुल। अब आते हैं लास्ट टॉपिक, हाँ इनहिबिटर्स। बच्चों देखो मैकेनिज्म में they are, ये एक्चुअली ये टॉपिक तुम्हारा वैसे भी आता है, किसमें आता है बच्चों?
सर ये फिफ्थ पॉइंट का
सरफेस में आता है, सरफेस केमिस्ट्री में क्या आता है
फिफ्थ पॉइंट क्या है?
कि उनकी activity can be drastically reduced by adding inhibitors. Inhibitor डालने से उनकी जो एक्टिविटी है, जो उनकी कैटलाइज करने की जो टेंडेंसी है वो काफी कम हो जाती है बाय एडिंग इनहिबिटर्स। मैकेनिज्म में सबसे पहला क्या होता है? एंजाइम, कर लिया नोट बच्चों यहाँ तक? Enzyme bonds with, with substrate, substrate या reactant, substrate is nothing but reactant. पहले क्या किया, enzyme bonds with substrate to form complex, to form complex बनाता है ये।
ओके, जिसे enzyme plus substrate is giving a enzyme substrate complex. Next second step हमारा क्या होता है? Product formation in complex. क्या हमारा जो एंजाइम सबस्ट्रेट है that will give you enzyme product, ठीक है ना बच्चों? And then you will get enzyme अलग एंड प्रोडक्ट अलग, ठीक है गाइस। पहले हमारा कॉम्प्लेक्स बना, फिर एंजाइम ने जो सबस्ट्रेट के साथ बॉन्ड बना रखा था, now it will convert it to product and then अलग अलग हो गए, एंजाइम अलग प्रोडक्ट अलग। क्लियर है guys? This is enzyme and that P is product. अब इसमें क्या होता है बच्चों, वाई इज इट कि तुम्हारे एंजाइम्स आर हाईली स्पेसिफिक? तो देखो बच्चों, enzymes are specific because of presence of specific regions
sir ये सेकंड पॉइंट थोड़ा सा
called, हाँ बेटा बताओ,
सेकंड पॉइंट में कारण क्या है?
अभी एक मिनट रुक जाओ, called active sites on their surface. ये कुछ नहीं है, एंजाइम ने पहले सबस्ट्रेट के साथ कॉम्प्लेक्स बनाया, फिर उसके बाद उसके बाद it is still associated with the complex, उसको उसने कन्वर्ट कर दिया, सबस्ट्रेट को कन्वर्ट कर दिया प्रोडक्ट में, देन दे सेपरेट। अब ये, ये जो मैं लिखा रहा हूँ ये भी समझ में आ जाएगा, एक बार इसे नोट कर लो, बहुत आसान है, पहले नोट कर लो इसे। These active sites form weak bonds such as hydrogen bonds and van der Waals attractions with substrate molecules due to specific shape of active sites, only specific substrate, only specific substrates fit into the sites like key and lock and form enzyme substrate complex. Once proper orientation has been reached, yeah, has been achieved rather, substrate molecules react to form products. इसको लॉक एंड की के हिसाब से ऐसे समझो कि ये सपोजिंग हमारा एंजाइम का सरफेस है, ठीक है गाइस, तुम्हारे पास क्या होगा, you will be having something like this. Okay guys, ये हमारा है क्या बच्चों, this is our enzyme, this is our substrate. Only specific substrate can form bond with enzyme, ठीक है ना गाइस। एक एंजाइम एक ही टाइप के सबस्ट्रेट के साथ बॉन्ड बनाएगा, लॉक एंड की टाइप। जब ये अंदर दोनों फिट हो गए तो एंजाइम में these are the active sites, ठीक है guys, these are the active sites, they will convert the substrate to product. समझ में आया नहीं आया बच्चों? अब मेरे ख्याल से सारी चीज समझ में आ गई होगी जो मैंने ब-, लिखी है कि ये स्पेसिफिक क्यों है, क्योंकि इनमें स्पेसिफिक रीजन हैं जिन्हें हम बोलते हैं एक्टिव साइट्स। इनको ऐसे समझो तरीके से कॉर्नर्स टाइप, ठीक है ना, समझ गए बच्चों? तो these are the active sites. ये एक्टिव साइट्स के वीक बॉन्ड बनते हैं, जैसे हाइड्रोजन बॉन्ड या van der Waals attraction with the reactant molecule.
ठीक है ना गाइस? ये मैंने बता दिया स्पेसिफिक शेप है एक्टिव साइट्स की, इसीलिए स्पेसिफिक सबस्ट्रेट ही उन साइट्स में फिट हो पाएँगे एंड फॉर्म द कॉम्प्लेक्स। और एक बार प्रॉपर ओरिएंटेशन हो गई, फिट कर गए, that enzyme will convert substrate to product. समझे या नहीं समझे गाइस, ये बताओ मुझे। क्लियर हो गया हर एक बच्चे को? वन सेकेंड बच्चों।
सर एक्टिव साइट्स एंजाइम नहीं होती है।
हाँ, एंजाइम में एक्टिव साइट्स है और उन active sites they will convert that substrate to product बच्चों। समझ आ गया हर एक बच्चों को क्लियर है? Very nice, we are done बच्चों।